हेलो दोस्तों, स्वागत करती हूँ आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Ramneer classes में। कार्यपुस्तिका कक्षा 10 विज्ञान की हम हल कर रहे हैं। कार्यपत्रक उनचास तक हम हल कर चुके हैं। इस वीडियो में आप देखेंगे अंतिम कार्यपत्रक कार्यपत्रक 50 का हल। इसी के साथ ये कार्यपुस्तिका पूरी हो जाएगी। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखें, लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। कार्यपत्रक 50 पाठ संख्या 16 प्राकृतिक संसाधनों का प्रबंधन। पहला प्रश्न है, नमामि गंगे कार्यक्रम का क्या उद्देश्य है? वनों का संरक्षण, पेट्रोलियम संसाधनों का संरक्षण, प्रदूषण संरक्षण व गंगा नदी का संरक्षण या प्लास्टिक युक्त भारत। उत्तर लिखना है ऑप्शन नंबर स, प्रदूषण संरक्षण व गंगा नदी का संरक्षण। दूसरा है, पर्यावरण को बचाने में पांच आर का उल्लेख कीजिए। पांच आर हैं रिफ्यूज, रिड्यूस, रीयूज, रीपर्पस और रिसाइकल। तो बारी बारी से लिखेंगे। रिफ्यूज़ यानी जिन वस्तुओं की हमें आवश्यकता नहीं है उन्हें लेने से हम इनकार कर दें। रिड्यूस, हमें कम से कम वस्तुओं का उपयोग करना चाहिए। रीयूज़, इससे हम किसी वस्तु का बार बार उपयोग करते हैं। रीपर्पस यानी वस्तु का पुनः प्रयोजन। रिसाइकल यानी प्लास्टिक, कागज, कांच जैसे पदार्थों का पुनःचक्रण करके उपयोगी वस्तु बनाना। तीसरा है, हमें प्राकृतिक संसाधनों का विवेकपूर्ण ढंग से उपयोग करने की आवश्यकता क्यों है? उत्तर लिखिए, क्योंकि प्राकृतिक संसाधन सीमित हैं, ये संसाधन वर्तमान एवं भावी पीढ़ी दोनों के लिए उपलब्ध रहें, इसलिए इनका उपयोग विवेकपूर्ण ढंग से करना चाहिए। प्रश्न नंबर चार है, पर्यावरण मित्र बनने के लिए अपनी जीवन शैली की चर्चा कीजिए। वनों की कटाई रोकना, वृक्षारोपण करना, पेट्रोल से चलने वाले वाहनों का कम उपयोग करना, प्लास्टिक का कम उपयोग आदि उपायों को अपने दैनिक जीवन का अंग बनाकर पर्यावरण की रक्षा की जा सकती है। प्रश्न नंबर पाँच है, स्टेक होल्डर कितने रूप में मौजूद है, संक्षेप में लिखिए। पहला है वन के अंदर व इसके निकट रहने वाले लोग जो वनों पर निर्भर हैं। दूसरा सरकार का वन विभाग, तीसरा उद्योगपति, चौथा है वन जीव एवं प्रकृति प्रेमी। छठा है वृक्षों से होने वाले लाभ बताइए। वृक्षों से हमें न सिर्फ ऑक्सीजन बल्कि फल, लकड़ी, फाइबर, रबड़ आदि वस्तुएं प्राप्त होती हैं। दूसरा है वृक्ष पशु पक्षियों के लिए आश्रय का काम करते हैं। तीसरा है वृक्ष पर्यावरण संतुलन के लिए आवश्यक है। तो ये हमारा पेज नंबर पचास पे कार्यपत्रक पचास पूरा हो गया। इसी के साथ ये वर्क बुक पूरी हो गई। अब तो लाइक कर दीजिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। जल्द मिलेंगे हम अगले वीडियो में।